Always welcome Sathiyo, Digital class Hamesha aapke sath. विद्वानों, अपनी Production Engineering की सीरीज चल रही है। जो भी कंटेंट अब तक आपने पढ़ा है और आगे इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं, सारा कंटेंट आपको पीडीएफ फॉर्मेट में अवेलेबल है। जिस तरह से Mechanicalengineering Generalknowledge की कंप्लीट सीरीज अवेलेबल है। इन नोट्सों का इस्तेमाल आप SSC, RRB, state, JEE, AE, GATE, BTech, AMIE के एग्जामिनेशन के लिए कर पाएंगे। इससे पिछली वीडियो में साथियों हमने एटम अरेंजमेंट पर स्टडी स्टार्ट करना किया था, किस प्रकार से मेटल का अरेंजमेंट होता है, किस प्रकार से सिंपल क्यूबिक स्ट्रक्चर होता है जो एटम अरेंज होते हैं। तो देखते हैं साथियों, body centre cubic arrangement of atom है यहाँ पर। आप किसी भी मेटल को माइक्रो स्ट्रक्चर लेवल पर देखेंगे, माइक्रोस्कोप में देखेंगे साथियों, तो इस प्रकार से एटम का अरेंजमेंट आपको देखने को मिलेगा। ऊपर नीचे हो सकते हैं, इनके बीच में इस प्रकार के बने हुए होते हैं, अलग-अलग अरेंजमेंट होता है। तो अरेंजमेंट ही देख रहे हैं किस किस प्रकार से अरेंजमेंट हो सकता है मटेरियल का, जो किस प्रकार से क्या बिहेवियर शो करता है, जिसमें से एक सेकंड पार्ट आ रहा है बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक। अब तक सिंपल क्यूबिक में क्या हो रहा था सर, चारों तरफ आपको एटीएम नज़र आ रहे थे, वो इस प्रकार से नज़र आ रहे थे। सिर्फ कॉर्नरों पर इस प्रकार से सिंपल क्यूब बना लेते हैं साथियों, जैसा अरेंजमेंट होता है उसको ऐड कर लेते हैं, तो एक तरह का इमेजिनरी क्यूब की तरह हम इसे एक्सप्रेस कर सकते हैं, शो कर सकते हैं। पीछे इस प्रकार से एटम होगा। अब यहाँ पर सिंपल क्यूबिक था, लेकिन यहाँ पर बॉडी सेंटर हो गया। अब ये चार कॉर्नरों पर जो क्यूब होता है उस कॉर्नर पर एटम होने के अलावा इसके सेंटर पर बीच बॉडी में एक एटम और एक्स्ट्रा होता है, जो कि बॉडी सेंटर क्यूबिक अरेंजमेंट बन जाता है, क्रिस्टल स्ट्रक्चर बन जाता है किसी मटेरियल का। ये बारीकी का राज आपको बताने के लिए लोगों ने अपने जीवन खपा दिया, आपको बड़ी आसानी से ये सब बताया जा रहा है। तो वैल्यू कीजिए, इज्जत कीजिए ज्ञान की, किस प्रकार से आपको मिल रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं साथियों, जैसा कि पिछली वीडियो में आपने देखा था, जो कॉर्नर पर एटम होते हैं साइड में कट जाते हैं, इधर इसके क्यूब होगा एक, इसके साइड में पीछे क्यूब होगा, इसके एक आगे भी क्यूब होगा, और इसके इसी प्रकार चार क्यूब क्यूब ऊपर की तरफ होंगे। तो ये एक जो कॉर्नर का एटम होता है वो आठ पार्टों में डिवाइड हो जाता है। तो एक कोने के पास वन डिवाइड बाई एट एटम का हिस्सा रहता है, फ्रैक्शन पार्ट रहता है एक एटम का। ये सब हमने पिछली वीडियो में डिटेल में जान लिया था। वन डिवाइड बाई एट एटम है, तो सभी कॉर्नरों पर यही पोर्शन रहता है इसका। इसके अलावा एक एटम सेंटर पर यहाँ पर अवेलेबल है, तो कितने एटम होंगे, वन डिवाइड बाई एट एक कॉर्नर पर, और कॉर्नर कितने हैं इस क्यूब में, एट, तो एट से मल्टीप्लाई कर दिया है, प्लस सेंटर वाला एक एटम ऐड कर लिया है। तो इस प्रकार से body centred cubic crystal structure में अरेंजमेंट ऑफ एटम में टू एटम्स होते हैं किसी एक क्यूब में। क्यूब सिंपल, ये इसकी आर्म है जिसे ए से आप एक्सप्रेस कर सकते हैं, ये सिंपल नॉलेज है इसके बारे में। अब किसी मटेरियल का नया रूप देखा जाए, नया अवतार देखा जाए, उसकी सुंदरता अलग तरीके से अलग नज़रिए से अरेंज कर दी गई हो, तो किस प्रकार से बनाने वाले ने इसे बना दिया अरेंजमेंट को, जो यूनिवर्स को क्रिएट करता है वही सारी चीज़ें बना रहा है, कितनी बारीकी से काम करता है, वही सब इंसान इसे समझने की कोशिश करते रहते हैं। तो उसमें से नेक्स्ट आता है अपना फेस सेंटर्ड क्यूबिक। अब इसमें साथियों यहाँ आपको कॉर्नर पर तो एटम अवेलेबल रहेंगे ही, जैसा अब तक आपने जान लिया है। इसके अलावा जो फेस होते हैं, जो क्यूब का फेस है इस प्रकार से लेफ्ट राइट आगे पीछे देखेंगे आप, फ्रंट बैक और अप डाउन नीचे, इस प्रकार से सिक्स फेस आपको देखने को मिलते हैं किसी क्यूब में। अब यहाँ पर भी इसी प्रकार इस पर क्यूब ऊपर भी होगा, साइड में होगा, नीचे ऊपर आगे पीछे सभी जगह क्यूब होंगे। कॉर्नर पर one divide by eight atom बचता है, क्योंकि इसके और पास भी क्यूब होते हैं, वो इसको अलग कर देते हैं, कट कर देते हैं। सिंपल एक क्यूब पर हम आते हैं तो one divide by eight cube होता है। इसी प्रकार फेस पर भी आपने क्यूब कट किए हैं तो कॉर्नर पर शेयर हो लिया है, तो इसी प्रकार फेस पर जो एटम होगा एक इधर होगा, हाफ पोर्शन इसका, हाफ पोर्शन इधर कट हो, होकर चला जाता है दूसरे क्यूब में। तो फेस पर one divide by eight, sorry one divide by two atom या हाफ एटम बचता है। अब इस प्रकार से एक फेस पर हाफ एटम है तो फेस कितने हैं टोटल सिक्स, तो सिक्स फेस हैं तो काउंट कर लीजिए इनको। वन डिवाइड बाई एट कितने कॉर्नर होते हैं, एट कॉर्नर होते हैं। One divide by eight multiply eight से करेंगे इसको आप, प्लस ऐड करेंगे जो फेस पर एटम है। तो हम क्या जान रहे हैं साथियों, average number of atom, atom लगभग कितने रहते हैं एक क्यूब में, वो जानने की कोशिश कर रहे हैं। तो फेस पर one divide by two atom रहता है और फेस कितने होते हैं क्यूब में, सिक्स फेस होते हैं। तो इस प्रकार से इनका आप कैलकुलेशन करेंगे तो आपको पता चलेगा कि टोटल इस क्यूब में फोर एटम अवेलेबल रहते हैं फेस सेंटर क्यूबिक स्ट्रक्चर में। अब बात साथियों यहीं पर ख़त्म नहीं हो जाती है। Hexagonal closed packing crystal structure arrange करने वाले को कहाँ फुर्सत है, कुछ ना कुछ नया काम करने में व्यस्त है। तो यहाँ पर दूसरा क्या अरेंज कर दिया है, हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग क्रिस्टल। यहाँ पर जो क्रिस्टल है या एटम है इस प्रकार से अरेंज होते हैं कि आप इसे हेक्सागोनल एक शेप दे सकते हैं या इस प्रकार समझने में इसकी मदद कर सकते हैं। जैसा कि अरेंजमेंट इस प्रकार से हो रहा है, आपको देख सकते हैं इसको इस प्रकार ऊपर नीचे, जैसा आपको बताया था, आगे पीछे अलग अलग अरेंजमेंट इसका सीरीज हो सकती है। इस प्रकार से घुमाऊँ है तो आप इसे इस प्रकार से देख सकते हैं, हेक्सागोनल बनता हुआ आपको नज़र आ रहा है। तो इसके ऊपर और नीचे भी आपको सेम अरेंजमेंट नज़र आएगा क्योंकि यही पैटर्न फॉलो हो रहा होगा। तो आप समझ लीजिए ये ऊपर वाला है, ये नीचे वाला है, इसके ऊपर भी एक इस प्रकार का हेक्सागोनल होगा, इसके साइड में एक इधर की तरफ एक इधर की तरफ होगा। तो इस प्रकार से hexagonal close packing crystal structure में टोटल एटम सिक्स होते हैं। ये सब जानेंगे साथियों आगे आने वाली वीडियो में डिटेल में। उम्मीद करते हैं विद्वानों वीडियो में दी गई अब तक की जानकारी आपको अच्छे से समझ में आई होगी। अभी भी आपका कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमसे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं साथियों। आप चाहें तो कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो अंत तक देखने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए आपका दिल की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक पढ़ते रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।